कि बच्चों सलम्हें कुम मेरी अवास क्लियर आ रही आप लोग बच्चों अणीज़ कि यह अजया एह ब्रौह अवस्तिक्ट कि उम्लजर अभी पिश्ली कुछ क्लास overtime cream, एप कọब्युआ WAS PhD, was a lot Sad They are हैं उनके अंदर या कोई स्टार्फिश हो गए जो के पानी के अंदर रहते हैं वो अपने आपको किस तरह से कंट्रोल करवाते हैं कुछ चीजे बचे बाद याद रखेगा कि Osmo Regulation का मतलब नहीं समझ पाते हैं कि Osmo Regulation कहते किस चीज को हैं तो Osmo Regulation पहले समझ लेते हैं कहते किस चीज को हैं तो पहर पेटा Osmo का word निकला है Osmo Lights है and osmolites means solutes osmoregulation solute की और water की regulation का नाम है osmoregulation आपकी body के अंदर animals की body के अंदर जो भी organism है, plants भी हो, कुछ भी हो उनके अंदर पानी और salts के balance को osmoregulation कहते हैं इसे पीछे हम hydrophytes, cellophytes में देखिया है animals में particularly दो groups हो जाते हैं जब हम aquatic animals की बात करते हैं, पहला group आपके पास होता है fresh water का और दूसरा group होता है marine water का, यह नमकीन पानी में रहने वाले, मुझे प्यारे बच्चे बताओ सबसे ज़्यादा problem osmoregulation का किसको होगा aquatic में fresh water या फिर marine water किसको ज़्यादा problem होगी पानी और salt को balance करने में aquatic या fresh aquatic या fresh जल्दी मेरा बेटा सबसे ज़्यादा problem किसको होगी, थोड़े मुश्किलात का सामना किसको करना पड़ेगा aquatic organisms में fresh water को या marine organisms को fresh water organisms या marine water organisms किसको सबसे ज़्यादा problem होगी sir marine को होगी क्यूंकि वो रही है जिए situation में रहे जहांपर salty salt है भार अब body के अंदर भी salt को पानी को बचा के रखना है ज़्यादा भार ना निकल जाए और आपके पास excreation भी करनी है कि ज़्यादा salt ना चला जाए तो कई सारी जीजा में देखनी पड़ती है Osmo regulation के अंदर सबसे पहली चीज़ जो हम नोट करते है वो Osmo regulation in fresh water होती है यनि fresh water के अंदर किस तना से आप Osmo regulation कर सकते हो अब उसके अंदर देखे मेरे प्यारे बच्चो fresh water में fresh water में या water के अंदर generally हमाएं पर दो चीज़े आ जाती है एक unicellular organisms आ जाते हैं और एक multicellular organisms आ जाते हैं multicellular organisms और unicellular organisms multicellular organisms ये unicellular organisms भी क्या होता है कि unicellular organisms extra water जो इनके पास होता है उसको ये pump out कर देते हैं using a thing known as contractile vacuole ये contractile vacuole को इस्तमाल करते हैं आपने amoeba के अंदर पढ़ा होगा कि nucleus के साथ contractile vacuole contract करता है उसके अंदे सारा कचरा भारा होता है पानी होता है एक्षिटी मठील होता है उससारा भाहर चला जाते हैं तो unicellular organisms like amoeba, like ugleena or something like that या paramecium वो usually क्या करते हैं कि वो contractile vacuole को use करते हैं contractile vacuole को यह पिछकाते हैं पानी सारा भाहर चला जाता है दूसरी चीश इसमें हम multicellular organisms को अगर देख लें तो हमारी fishes आ जाती है multicellular organisms यह क्या करते हैं कि यह आपके पास dilute urine produce करते है dilute urine का मतलब यह होता है कि आपके पास जो पानी है body में वो ज्यादा जरूरत से ज्यादा होगा तो वो उसको पानी को बाहर निकाल देते है अब देखो मेरी बात को समझना एक ऐसी मच्छी जो एक ऐसे पानी में रह रही है जहां पर नमक कम है जहां पर नमक कम है मुझे ये बताओ कि उसको अपनी body के लिए उसको अपनी body के लिए नमक ज्यादा जरूरी है या पानी एक ऐसी मच्छी जो एक ऐसी जगह पे रह रही है जहां पर नमकियाद कम है पानी ज्यादा है ऐसी मच्छी अपने लिए अपने अंदर क्या चीज़ टोड रखेगी पानी या नमक चलो बच्छो बताओ उसकी बारे में सर नमक स्टोर करके रखेगी क्योंके बाहर नमक कम है तो वो अगर नमक ऐसी जाया करना शुरू करते है तो नमक का से मिलेगा तो दुरूरी होता है एक्टिविटीस परफॉर्म करने के लिए तो what this fish actually do के वो नमक को स्टोर करके ज्यादा यूरीन बाहर निकलती है और ज्यादा यूरीन के अंदर salts ना होने के बराबर होता है ज्यादा यूरीन बाहर निकलना means diluted urine बाहर चला गया पानी बाहर से वैसी अबंड़ेट अमाउट में आ रहा है salts की कमी है salt को स्टोर करेंगे पानी सारा भाहर निकल लेंगे dilute urine बाहर निकल लेंगे dilute urine produce हो रहा है दूसरी जी loss of salt is compensated by active uptake of salts active uptake क्या होती है हमारे पास अगर bilfers salt कम हो भी जाएं किसी वज़ा से तो active transportation होती है now active transportation क्या होती है मेरे प्यारे बच्चों ज़रा यह याद रख लेना active transport आप में से कोई जानते है क्या होती है नाइट में शायद पढ़के आयो active transport, passive transport transportation की types क्या कोई बच्चा इन इन अलफाद से कोई वाकिप है sir higher to lower higher to lower क्या होती है higher to lower बना क्या चीज अलब higher to lower क्या होता active या passive अब समझे मेरी बात को यह बीच में एक दिवार खड़ी कर दी मैंने इस तरह मैं रखे हैं salts के किसी के molecule यह होगी है एक तस्वीर दूसी तस्वीर ऐसे ही है दूसी तस्वीर भी ऐसी सर्थ दोनों तस्वीर आपने same बनाई है बनाई same है ख़दीशा कहती है molecules grow lower to higher using an input of energy exactly ऐसा ही है energy इस्तमाल करनी पड़ती है direction note करना आप हमारे पाद let's suppose दो चीज़ है पहली चीज़ अगर तो मेरे पास molecules की movements ऐसी है high concentration से lower concentration की तरफ इसको हम कहते है passive movement of like molecules passive movement of molecules ज्यादा concentration से कम concentration की तरफ अगर movement हो रही है उसको कहते है passive movement of molecules ये उस वक्त होता है कि जब for example मैंने perfume लगाया अब perfume लगाया ना मैंने तो जो molecules थे उस ज़्यादा मेरे उपर आ गए अगर अब यहां से molecules diffuse करेंगे कमरे में पूरे कमरे में तो मुझे बताओ molecules of perfume मेरे उपर ज़्यादा थे कमरे पे ज़्यादा थे कहा ज़्यादा थे molecules of perfume कमरे में ज़्यादा थे या मेरे उपर ज़्यादा थे बोलो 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 कमरे में ज़्यादा या मेरे उपर ज़्यादा जब मैंने स्प्रे किया तो molecules मेरे उपर ज़्यादा होंगे perfume के या कमरे में ज़्यादा होंगे मेरे उपर ज्यादा होंगे मेरे उपर से कमरे में जाना higher concentration to lower concentration की तरफ movement है यह क्या कहलाएगी passive movement यह क्या कहलाएगी passive movement और passive movement की example में diffusion आ जाती है diffusion को तो नाम सुना होगा शायद आप लोग ने diffusion आ जाती है इसके अंदर passive movement में कोई energy खर्च नहीं होई spray क्या हवा में फैल गई ऐसे ही न अच्छा यह movement देखो अगर कभी भी direction of motion ऐसी हो direction of motion कैसी हो ऐसी from lower concentration to higher concentration यह आपके पास क्या कहलाती है यह active transport कहलाती है मसला यह है कि यह हो सकती नहीं है इसके लिए हमें इस्तमाल करनी पड़ती है energy energy लगती है तो lower से higher की तरफ आपके पास movement होती है इसलिए चूंकि इसमें energy लगती है तो यह process आपके पास कहलाता है active process क्या कहलाता है वाई active process with the expense, with the utilization of energy this is known as an active transport क्या किसी बच्चों के यहां तक problem है यह वाला फिनोमेना आम तोर पे in multi cellular organises पे देखने को मिलता है क्यों क्योंकि आप notice करो क्या भार salt जादा था जो मचली fresh water में रह रही थी वहाँ salt जादा कहा था मचली के अंदर ये मचली के बाहर जो मचली fresh water की थी उसमें salt जादा कहा थे मचली के अंदर मचली के बाहर मचली के अंदर जादा salts थे जब मचली में जादा salts थे और बाहर कम थे तो उसको अगर बाहर से salts लेने भी है तो कौन से process यूज करेगी नीचे वाला उपर वाला कौन से process नीचे वाला उपर वाला process अगर उसने सॉल्ड बार से लेने भी है तो वो कौन से फिनॉमेना को यूज़ करेगी उपर ये नीचे एक्टिफ प्रॉसस को नीचे वाले प्रॉसस को इस्तमाल किया जाएगा एक्टिफ प्रॉसस को क्योंकि मच्छली में पहले से अंदर ज्यादा थे सॉल्ड बाहर से उसको और चाहिए बाहर अंदर के मुकाबले में कम है तो जो सॉल्ड अंदर आएंगे वो एक्टिफ ली आएंगे एनरजी को यूज़ करके आएंगे मेरी बात बच्चों क्लेर हो गई भाई मेरी बात ख्लेर हो गई तो कहने का मतलब यह हुआ कहने का प्यारे बच्चों मतलब यह हुआ कि हमारे पास अक टेक ओफ सॉल्ड जो है वो एक्टिफ ट्रास्पोर्ट के जरीए होगी धाट इस वी गई इनरजी को ड्राइव दोस सॉल्ड इंट इस हैटप क्लेर होगे बच्चों मेरी बात आगे चलते हैं ऑस्मरेगलेशन इन मरींज वाटर वो ऑर्गैनिजम जो मरीं वाटर में यानि नमकीन पानी में रहते हैं उनकी ऑस्मरेगलेशन कैसे होंगी उनको भी जरा एक नजर देख लेते हैं तो उनकी Osmo Regulation के लिए मैंने आपके सामने यहाँ पर तीन चीज़े रख दी है अब जो Marine Water होता है उसमें Organisms तीन तरीके के exist करते हैं तीन तरीके के Organisms एक्जिस्ट करते हैं उनकी कुछ तसवीर उनकी कुछ examples यहाँ पर मैंने बना भी दी ताकि आपको एक नजर में समझ में आज़े जब कभी इम इसका नाम लेंगे तो हमारे पास एक चीज़ सबसे पहले वाली वह होते हैं Boney Fishes Boney Fishes Boney Fishes कौन सी होती हैं बाई नाम लेना शुरू करो रोहू पला और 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 कौन सी होती है और पापलेट है ना और आपके पास हो गई टूना फिश हो गई ठीक है ट्राउट हो गई ट्राउट मश्ली समात बगारे की तरफ कोई गया और ट्राउट मश्ली मिलती है महाँ पर अच्छा इस तरह से और हमारे पास और कौन सी होती है और कौन सी Boney Fishes होती है यह जर्णरली वह बोनी फिश हम इस्तमाल कर रहे हैं त इसको वो बोनी फिश होती है बोनी फिश का तरीकेकार क्या होता है सौल्ड को कंजर्व करने का मेरे प्यारे बच्चों उसको नोट डाउन कर लो पॉइंट वाइज अपने पास दिमाह में बढ़ने के लिए पहले चीज़ यह उनके अंदर सौल्ड कम होता है बॉड़ी मे बोनी फिश इस ने यह एक नया तर्ज अमल इस्तेमाल किया है कि उन्होंने अपने अंदर सौल्ड कम रखें बह। बहार के मुकाबलें salts कम रखे हैं बाहर के मुखाबल है पहली चीज दूसी चीज यह अब आपके पास वो पानी को अपने अंदर खेशना शुरू करते हैं actively पानी को हासिल करते है अब देखो मेरे बच्चों बात को समझना जब मच्छी के अंदर salt कम है तो क्या ज्यादा है अगर मच्छी में salt कम है तो क्या चीज ज्यादा है पानी या कुछ और salt कम पानी ज्यादा पढ़ा भी था ना पीछी के अंदर वो जो solute का मैंने चोड़ चोड़ और ख़जाने अगरी कहानी सुनाईती आप लोगो मेरे साथ हो सारे बच्चे मेरी बात समझ पा रहा है क्या कह रहा हूँ हाँ तो अगर salt कम है cell में तो automatically पानी ज्यादा हो जाएगा ठीक अगर पानी मेरे cell में ज्यादा है और मुझे भार से और पानी लाना है ये बात याद रखते हुए कि मैं हूँ जिस पानी में उस पानी में salt बहुत ज्यादा है जिस पानी में हूँ उस पानी में salt ज्यादा है मेरे अंदर पानी ज्यादा है ठीक तो मुझे बताओ पानी को दाखिल करने के लिए passive transport इस्तमाल होगी active transport इस्तमाल होगी keeping this in mind कि मेरे अंदर salt कम पानी ज्यादा बाहर salt ज्यादा पानी कम तो मेरे अंदर अगर पानी आना है तो actively या passively बहुत असान सवाल है actively very good very good very good बेर वच्चे जाग रहें तो पानी को actively मैं दाखिल करूँगा अपने अंदर with the expense of energy क्योंकि मुझे पता है कि मेरे पास अगर salt ज्यादा होता तो फानी automatically आजाता लेकिन मैंने salt अपने अंदर रखा नहीं है salt मैंने क्यों नहीं रखा क्योंकि salt को मैं secret कर रहा हूँ salt को किसी से secret कर रहा हूँ salt को मैं specific glands के जरीए secret कर रहा होता हूँ और एक और important बात मैं यानि जो फिशिज हैं बोनी फिशिज जो हैं वो salt body से बाहर निकालती है या तो किसी salt gland के जरी है या किसी और तरीके से बट उनका मकसद यह है कि पानी जादा हो जिसम में और नमकियात body से बाहर निकलती रहें मुझे बताओ ऐसे individual का बोनी फिशिज का यूरीन जो है उसमें salt जादा होगा या water जादा होगा बोनी फिशिस का जो यूरीन है जो excretory material है वो salt जादा रखेगा या पानी जादा रखेगा बोनी फिशिस का salt जादा very good बच्चों, प्यारे बच्चों very good आपके पास चुंकि उसका मकसद हयात है पानी अंदर रखना और नमक भार निकालना तो उसको जो तरीका समझ में आएगा उससे वो नमक भार निकालेगा और यूरीन के जरीबी के नमक भार निकालना तो salt water यानि salty आपके बाद जादा होगा उसका यूरीन, concentrated urine होगा, salt concentration वाली कान की होती ना, सुम cartilage कहते हैं, कुरकुरी हड़ी होती है, cartilaginous fish के अंदर दो बड़ी common examples है, cartilaginous fish की, एक तो जो पीछे बनी भी है, कौन सी वाली भाई, shark, shark is a cartilaginous fish, shark की body के अंदर bones नहीं होती, बलके पूरा system cartilage, कुरकुरी हड़ी से बनावा होता है, इसके आवा हमारे पास होते हैं, stingray, stingray देखी किसी ने, और dolphin fish नहीं है, dolphin तो एंफिबी है, mammal है, mammal, dolphin is a mammal, whale, dolphin, पौरपोईज, और बैली उगाज, आपके पास वो mammals है, cartilaginous fish में पहली example आयती, shark की, दूसरी example आयती, stingray की, stingray देखी किसी ने, वो एक बड़ा मशूर एक जमाने मे मैं पते ही, तुम लोग थे उस वक्के नहीं थे दुनिया में, एक बड़ा मशूर आपके पास वो था, एक क्या कह सकते हैं उसको, animal planet पे आता था, Steve Irwin नाम था उसका, Steve Irwin, Australian, जिसको stingray ने, सीने पे, अपना वो मारा था sting, और उसमें वो लेक पॉईजनस होता है, उससे death हो तो वो आम तोर पे cartilaginous होती है, sharks and stingrays are cartilaginous fishes, now, इनकी का खास बात है, ये आपके पास, they have highest salts by storing urea, इनकी बोड़ी में salt ज्यादा होते हैं, क्योंकि ये अपनी बोड़ी में urea वगारा को store करके रखते हैं, अब देखो, boni fish के अंदर, salt कम था, cartilaginous fish में salts ज्यादा था, एक ही environment में रह रहे हैं, बस अपने मज़े की बात है, किसी है कुछ और taste है, किसी को salt रखना पसंद है, किसी को salt रखना नहीं पसंद, लेकिन specificity होगी, bone fishes, कम salt, cartilaginous fishes, ज्यादा salt, ठीक है, और ज्यादा salts भी क्यों है, क्योंकि urea आपके पास जो सवाली पैदा होता है, कि इनके पास इतना जादा यूरिया या आपके पास जो salt content है, वो आता कहां से है, तो यह जो nitrogenous compounds है, nitrogenous compounds है, आपके पास जैसे urea है, uric acid है, यह कहां से बनता है, पहले तो समझना ज़रूरी कि बनता कब है, यह urea होगा, uric acid हो गया, ammonia होगा, आपको हमारे जो cockroach वगएर हो यूरिक acid produce करते है, यह तीनों के तीनों nitrogenous से बने वे waste products होते हैं, और यह आते पता है कहां से हैं, यह आते हैं meat से, meat से, गोश्ट जो होता है न, वो ज्यादा urea या nitrogenous waste बनाने में help करता है, उसकी बज़ाई है कि इस meat के अंदर होता है protein, protein की breakdown से जो nitrogen nitrogen वाला group निकलता है आपके पास अलग से, वो nitrogen वाला group ultimately urea, uric acid और ammonia में convert हो जाता है, और यह तीनों की तीनों waste materials होते हैं, getting my point? point समझ पा रहे हैं मेरा, तो more meat means more nitrogenous waste inside the body, तो meat को सरा देखबाल के इस्तमाल करना चाहिए, इतना भी नहीं कि बिल्कुली पावले बावले हो जाएगा, गोश्टी खाये जा रहे हैं और दिन्दे की में कुछ और चीज़ खाने को हैं नहीं, उससे कई सारे urea based, uric acid based, ureids ब होती रहे हैं इस तरह की चीज़ है, तो ज्यादा सोल्ड्स, कम सोल्ड्स, अब आजाते हैं Osmo Conformers पे, Osmo Conformer, Osmo Conformer का मतलब होता है कि इनका Osmotic Regulation, Confirmed होती है, they are very comfortable, they are confirmed, with their Osmotic Regulation, उपर नीचे नहीं करते चीज़ों को, जो बाहर का सॉल्ड होगा, वो ही इनकी बॉड़ी का सॉल्ड भी होगा, यानि अगर बाहर मौजूद है, आपके पास 100 mmolr सॉल्ड, तो इनकी बॉड़ी के अंदर भी होगा 100 mmolr सॉल्ड, फिक्स करके रखते हैं, यह नहीं के ना ज्यादा ना कम, ने फिक्स, बिलकुल ब बाहर होगा उतना सॉल्ड यह ने अंदर होगा, फिक्स फ्लेइन पे होता है, ना जादा ना कम, बाहर होगा बात? अब जब अंदर भी इसॉल्ड उतना इतना बाहर सॉल्ड है, तो इनको ऐसा रिकॉर्वार्मेंट निखालो, डाइलूड उरीन निकालो, यह करो, वो करो, इन मसलों में पढ़ते ही नहीं सेरे से चिल लाइफ गजारे रहा है अपनी अम्र्टिबल लाइफ गजारे है कोई टेंशन ही नी नहीं है उनको किसी चीज़ की examples क्या होती है इनकी इनकी example में नहीं आप मना है वे starfish बनी विये this is a starfish on a rock on a coral bed बैठि विये starfish, actually not a fish, fish नहीं होती starfish तो starfish जो है, वो एक अलग ग्रुप से बिलॉण करती है हम पढ़ेंगे कभी यागे जागे कि वो कौन से ग्रुप से बिलॉण करती है starfish की खास बात यह कि ना तो यह star जैसी होती है ना यह fish होती है, ठीक है और आपको पता है कि स्टार जो है वो कैसे दिखते हैं स्टार कैसे होते हैं गोल होते हैं समारा सन है न स्टार है गोल है तो यह ट्राइंगल थोड़ी होता है और डायमेंड शेट थोड़ी होता है तो ट्विंगल ट्विंगल लेटल करते हैं पांच मैट के बाद अज़ान ख़ता है ठीक है पईरा बच्चों सालेvकुम बच्चों मैंolare हो ऑबोको मेरी अवाज क्लेर आ रही है अ चाय रहे? क्वेरे बच्चों मेरी अवाज क्लेर आ रही है आप लोग को ओ-के-गूड?. अभी रही salt होगा water होगा वो इनका हो जाएगा जादा होगा बहार इनका भी जादा हो जाएगा वहाँ बहार कम होगा इनको tension ही नहीं होती कि चीज़ की और उसमें ने एक्जेंपल दी स्टार फिश की कि स्टार फिश ऐसे होते हैं कुछ किताबं में पहली फिश का जिकर भी आता है कि वो भी आपके पास औस्व कनफर्मर्स होते हैं उनको भी ऐससच फर्क नहीं पड़ता कि बाहर क्या पूल जाते हैं छोटी-छोटी चीज़ें छोटी-छोटी करके तोड़-टोड़ के याद रखो के बहुत असानी हो जाएगी लाइफ के अंदर आपके पास क्लेर होगे बच्चों आगे चलते हैं बच्चों आपके बच्चों के अंदर उस्मोरेगिलेशन किस तना की होगी मेरा बच्चों देख रहो पीछे क्या चीज़ बनी वी इसके यह कौन सा टेरिस्ट्र आइनमल बना वाए आपके बास पीछे इंटीर सिंद्ध के जितने बच्चे हैं उनको शायद इस बात का आइडिया हो कि यह पीछे क्या चीज़ बनी वी है पाक कराची वारे बच्चों को तो पता भी नहीं होता है जूबू में देख्यूंग या मुवीज में देख्यूंग इक चीज़े क्या होती है हैं बच् इस अने का सरी मॉनिटर लिजटर बिल्कुल ऐसे ही है यह मॉनिटर लिजटर है आपके पास और इट इस वन ऑफ दी मोस्ट प्रोनावन टेरिस्टिल आनिमल जो आपके पास घूमरी होती है इसकी इसकी औसमोरे गलेशन बड़ी सिविर किसम की होती है इसके इंदा हमारे सबसे पास क्या होता है कि हम यहांब बाद करते है और ऐनेमल स्की इनिमील स्केलेशन दोस्केल होती है और शोस्केलेटन मींस कोई स्केल्स हैं यह स्केल्स हैं कभी आप जा के सड़ाइब किसा स्केल्स के ओपर तो कुछ गोल्डन और ब्लू का कलर शेड आ रहा है वट केंड ऑफ शनेक इस डार्ट तो यह रेंबो पाईथन्स हैं हमारे पास बहुत कम होते हैं दुनिया में और बहुत मुश्किल से ब्रीड चिक होता ही वर इनना से स्केल्स होते हैं स्केल्स को बचाते हैं डेड होता है और वा स्को बचा रहे होता है थेक पहले बात नहीं होगी दूसरी prick एक बार जब बॉड़ी में पानी चला गया तो बार बार वो reabsorb होता है kidneys के थिरू यहनी kidneys की कोशिश ही होती है कि salts को निकाले बाहर और पानी को retain करके रखे हैं अपने अंदर तो reabsorption of water by the kidney and the rectum rectum किसका पार्ट होता है? किसी बच्चों को पता है rectum का होता है this part rectum यह किसका पार्ट होता है? rectum किसका पार्ट होता है? R-E-C-T-U-M rectum किसका पार्ट होता है? under the stomach yes we have our large intestine जो large intestine होती है उसका एक पार्ट होता है rectum the final part होता है और वहाँ पर जो fecal matter है वो भी store होता है महाँ से जासा है था पानी के absorbance होती है पानी निकले हो बोडी के अंदर वापिस दुबारा चला जाए तो उसको कहते है rectum तो rectum भी और kidney भी they make sure कि पानी ज्यादा से ज्यादा बोडी के अंदर stay करे conserved रहे ज्यादा जाया नहो clear होगी बात आगे सलते है some can produce water from fat catabolism using parochism fat की breakdown catabolism कहते है breakdown को metabolism में आप नहों नहीं पढ़ा होगा दो groups होते है anabolism and catabolism fat की breakdown से fat की breakdown से पानी produce होता है कौन करता है ये काम कौन साइसा जानवर है जो के fat को breakdown करके पानी produce कर सकता है और उसको पानी की कमी भी नहीं होती अवाज बच्चों clear नहीं आरी अवाज clear आरी मेरी hello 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 clear आरी okay done okay done किसी को भी अवाज का issue आई तो वो एक बार class को leave करके और फिर दो बार join कर लो बरी रबटर join कर लो को ऐसा issue नहीं है camel की की बात कि अभी बच्चों ने असल वगजर ने ने का कि sir camel ऐसे होते हैं कि जो आँ क्या करते हैं कि वह fat को store करते हैं उनके जो हम पोता है न को हान जो होती है उंट की पीछे उसमें फैड श्रूर्ड होता है जो हम कहते हैं वह पानी नहीं बरावा उसको पंचर करो पानी नहीं निकलेगा तो फैट्स निकलेंगे वो फैट्स असल में क्या होता है कि वो ब्रेकडाउन करते हैं and they turn into water catabolic, उसको metabolic water कहते हैं metabolic water फिर पूरी body में supply होता है ताके आपको जो problem आ रही थी पानी की scarcity की पानी की deficiency की पूरी हो सके kangaroo's के लिए भी मामला होता है इसके इलावा एक और चीज़ ये के terrestrial organisms क्या करते हैं कि वो लगतार पानी पीते हैं कराची के बच्चों को मसला है पाकिस्तान के बच्चों को मसला है पढने बैठते हैं पानी को भूल जाते हैं पानी पीते नहीं है पानी पीने जुरूरी होता है सिर्फ़ पानी को conserve करने का मस्तानी कि हम terrestrial organism हैं तो पानी की requirement जादा होती है पानी की requirement हमें पढ़ाई के वग भी जादा होती है पढ़ते वक्त अगर पानी जादा पीते हैं तो ब्रेन आपके पास जादा अच्छे तरीके से काम करता है वाटर की वज़े से मिंडल बैलन्स होता है ब्रेन के अंदर और एक्साइटेशन आफ नियूरोन जादा अच्छे से होते हैं आइन एक बैलन्स आपके पास खराब नहीं होता प्यारे बच्चे मेरी बात समझ पारे हैं तो पानी पिया करो पढ़ते वग पानी पिया करो नहीं रिसर्च आई है कि अगर बच्चे कोई भी स्टूड़न पढ़ते वग पढ़ाई के टाइम पे शर मुझे आँ नहीं आ रह अब आस तो आई नहीं होगी वेड़ा मिनट वेड़ा मिनट मैं बता तूं क्या करना है कि जिन जन बच्चों को प्रॉब्लम होती है अवास की वोई देख लें ठीक है क्लेर है छोड़ी अच्छा हाँ हाँ है हसन घरे सा Bowl ते ब्र टेज न गयाता है झालाधर भी लेग्जाल में ऎको संधा करें हैं अब लोग के अम पानी जपना बचा कर रखी अच्चे aiर पर्ळूंस होई पर millise mana करना चूरू आगे चलते हैं एक्सक्रीशन इंट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस्ट्रिस असन ने बिल्कुल सही डिडियूस किये यहां पर यह फ्लैट वॉम है वेरी गुड वट इस दे नेम अफ दिस फ्लैट वॉम आप लोगो नाम पढ़ें पढ़ें कभी फ्लैट वॉम्स के नाम पढ़ें कौन कौन से फ्लैट वॉम्स होते हैं टेनिया सेजिनेटा और वो चार तरीके से एक्सक्रिषन होती है अनेमल्स के इंदर सबसे पहरी चीज को समझो मेरे बेटा animals में हमारे पाद जो सबसे पहला organism आता है उसका नाम है planaria अभी जो पीछे दिखाए मैंने आपको planaria पीछे दिखाए planaria में flame cells होते हैं याद रखना है ना flame cells flame cells कैसे flame कहते हैं आग को अगर हम planaria को बीच में से काड़ देते हैं इसे खोल देते हैं planaria को दो पीसे में तो planaria के अंदर जो उसकी जो excretory system है ना पूरा वो इस तरह से होते हैं इससे आग लगी विए tube tube tubes tubes बहुत सारी tubes बिखरी भी होती है ऐसी ऐसा लगता है flame generator हो रहे है तो वो दूर से देखने में ऐसा लगता है कि planaria जो फुल style में चल लगी swag के अंदर कि उसके अंदर उसके अंदर जो इसका activity system हो फुल fire on it's on fire देखने में लगता है ठीक है और दूसरी को और चीज़ यह होती है कि इसकी बिल्कुल tips की उपर हमें तो हमाई पार detail नहीं है तो अब लिकिन आपको आधा दो इसके टिप्स के अंदर ना एक बल्ब लाइक structure लगावा उता है और उसके अंदर कुछ इस ताना से चीज होती है मिसाल के दौर पर यह बनावा होता है ऐसे करके और उसमें ना यूं करके आपके पास कुछ धागे नुमा structure होते हैं धागे यह धागे नहीं इस तरह से beat कर रहोते हैं ऐसे बीट कर रहोते हैं जोड़े होते हैं एक दुसरी के साथ और यह beating कर रहोते हैं उन धागों की beating सीलिया की beating के नतीजे में ऐसा लगता है जैसे मुंबत्ती जलाते ना तो यूण यूण करके तिम्टमार ही होती है उसकी मुंबत्ती की जो आग होती है तो बिल्कुल इस तरह से यह विशेल्स आपके पास जो रहोते हैं यह लोगते हैं तो देख के आसा लगते हैं कोई के चेंडल के अंदर आपके पास आग वाला पॉर्शन वह लाया तो यह दो तीन चीजों की वह से इनको फ्लेम सेल्स करते हैं तो इनकी अपेरेंट स्वैग होती थोड़ी सी और दूसरा एक सीली अंदर ऐसे लता है यह प्रोड्यूस करते हैं डायलूट यूरीन डायलूट है वह फ्लेम सेल्स तक पहुचता कैसे है वह फ्लेम सेल्स तक पहुचता है टिशू के जरीए एक टिशू दूसरे टिशू तीसरे टिशू अपने अंदर से सारा कशना निकालके और फिर बहते वह लेके आएंगे फ्लेम सेल्स के अंदर और फ्लेम सेल्स जो है वह सौल्ड इसको content बहुत कम है मेरे बेटा मुझे बताओ इसमें कोई तफसील कलब बात कोई ऐसी बात जो आपको परिशान कर रही है जो मैंने बात इतनी दियर में बोली है प्लैनेरिया फ्लेम सेल्स सॉल्ट्स कम टिशूस के फ्लूइट से enzymes security material कछ्रा सारा जमा हो रहा है कहां जमा रहा रहा एक फ्लेम में यह धमा हई है मरे बच्चोह ओके से निकलत либо bark प्रीट वह कहते हैं उसको कहते हैं मैटा मैटा नेफरीडिया मैटा नेफरीडिया मेरे बच्चों यह नाम याद करने हैं आपने वह अच्छे से इस टॉपिक के सबसे मुश्किल चीज अगर कोई है तो वो इनके एक्स क्रीट्ट्म के नाम है जैस यहां फ्लेम सल्स थे तो इन इफरीडिया है ज नो रीजन वाइ वी नेमड इफरीडिया कोई अब फ्लेम नेफरीडिया हैtech दो बजूहा थे इसके बेसे से नाम दे ने कि बन्याद बनती है बटाम उसको जमीनी कीडा अब देखो इनके अंदर जो इनका एकस्कृटि सिस्टम है वो मेटन अफ्रीडिया पर मुझत मिला है ठीक ये भी जो यूरीन प्रोड्यूस करते है प्लैनेरिया की तरह डाइलिूट करेंगे कैसे सौल्ट अंदर पानी बाहर क्यों करेंगे यह क्योंकि जिस जगा पे रहते हैं इनको पानी की सेच कमी नहीं होती जमीन के अंदर रहते हैं पानी के जारा होने की कोई सेच प्रॉबलम ही नहीं होती तो पानी को निकालते हैं बाहर और सॉल्ड को रखते हैं अंदर मुझे मेरे बच्चों प्यारे बच्चों ही बताओ सॉल्ड को बॉड़ी में रखके फाइदा क्या होगा सॉल्ड को बॉड़ी में रखके फाइदा क्या होगा पानी को रखना चाहिए ना explanation दे दो मैं खुछ हो जाएगा मेरा दिल salts अंदर रखके क्या मिल रहा उसको जबके आपकी requirement पानी है तो पानी dilute form में बाहर निकालके salts अंदर रखके ये तो आपने नुकसान कर रहो ना हाँ बरीडा के लिए सर केच्वाई कहते है हसन कहने सर नूट नरिश्मंट मिलती है salt से नरिश्मंट मिलेगी हमें चलो अगर मान भी लिया जाए मसला नहीं है सच कोई लेकिन मैं ही कह रहा हूँ कि यही मैं अब हमें तो पानी चाहिए ना पानी तो मिली नहीं जा कहा गए भाई सारे बच्चे जवाब नहीं हा रहा आप मुश्किल हो गया बच्चों के लिए बच्चे बोलने सर हमसे ना हुपाएगा है वही कोईशन दुबारा कर लेता हूँ मैंने का देखो अर्थ वर्म मेटन एफ्रीडिया के जरीए डाइलूट यूरीन प्रोड्यूस कर रहा है डाइलूट यूरीन का मतलब यह है कि यूरीन के अंदर पानी ज्यादा सॉल्ट कम सॉल्ट चले गए बोडी में पानी चला गया बोडी से बाहर सवाल मेरा यह था कि टेरिस्टिल और्गैनिजम को तो पानी ही चाहिए अभी बीचे पढ़के आए ना तो जब पानी उसको चाहिए तो वो पानी निकाल क्यों हो रहा है पानी रोग क्यों नहीं रहा है सॉल्ट निकाल है ना बोडी से बात सॉल्ट अंदर रखके क्या फाइदा हो रहा है पानी निकाल के उसको क्या मिल्दा है उसको तो उलटाई नुकसान ही हो रहा न लेकिन वह ऐसा क्यों आपा है प्लैनेरी अभी यह काम कर रहा है यह बी पागल होगी बाउखला होगी है मैं अभी पानीका बचत बजार लगा वा है कोई sale will लगी वे के पानी आपको extra मिल जाएगा पानी की तो कमी है हम तो जमीन पर रहने वाले और्गेनिसम्स है पानी तो वैसी कम हो रहा है फिर भी ये पानी निकालना है salt रोक रहे हैं बॉड़ी में किसी बच्चे के बाद जवाब नहीं है वही सब हार गए सबने हाथ खड़े कर दी है यहाँ पर आई है मुश्किल हो गिया चलो मैं बता देता हूं तुम लोगों से नहीं होगा एक्सक्रिट्री वाट नहीं नहीं एक्जैक्ट रीजन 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 छोड़ो मैं उगलवाता हूं तुम लोगों सभी उगलवाता हूं तुम लोगों सभी उगलवाता हूं तुम लोग सर फिल्टर हो जाता है टिशू और बलड नमक कहा गया नमक तो बोड़ी के अंदर यह पानी निकल गया भार आप सुनो भई नहीं हो पारा मैं बताता हूँ अभी जवा तुम लोग खुद दो गए सर विकॉज हमारे अंदर जो सॉल्ट की कमी होती है तो हम निडाल हो जाते हैं अल्ला बच्चे को देखो परिशान हो गया यह देखो तुम लोग ने ओरस के कारबार करने वालों कारबार बंद करवाने हैं अगर तुम लोग ऐसी बाते करोगे तो पानी से नहीं होता सर केटाबॉलिक रियक्शन सर निम कोल अए है देखो ऐसी बाते कर रहा है तुम लोग मेरा दिल बैठा जा रहा है मेरी बात तो सुन दो मेरी बात तो सुन दो मैं अभी कुछ कहना चाहरा हूं न मेरी भी तो बात सुन देखो मुझे बताओ कर नमक भूग लिय के पानी भार आ कि यह घ्यास लिसन डूइब पानी बहार चला गया अब बॉड़ी के इंदर सोल्ट ज्यादा है मुझे बढ़ो बाड़ी में अब ज्यादा पानी लेने की केपासटी बढ़ गई या कम हो गई बॉड़ी में अंदर नमक होने की वज़ा से ज्यादा पानी लेने की कापैसिटी बढ़ गई या कम हो गई बढ़ गई वेरी गोड चोर खजाने के पास जाएगा येस वो चोर जो पानी है वो आपकी बॉड़ी के अंदर जो सॉल्ड यानी सॉल्ड खजाना उसकी तरफ जाएगा ये स्ट्रेटिजी है देखो कोई मचली पकडने वाला जो है ना वो आपके पास तीन मचली पकड़ा उसमें से एक मचली छोटी वाली वो अगर काटे में डालके नीचे पानी में डालना है तो वो अपनी मचली जाया नहीं कर रहा क्यूंकि वो उस मचली से तीन चार और काम कर रही है अर्थवम प्लैनेरिया के बॉड़ी भी काम कर रही है कि वह सौल्ड को रोक के पानी निकाल ली ताके और पानी बॉड़ी के अंतर आ सके समझे रहो के नीजिए मेरी बात को है बई आई बात समझ में इसका तो पूरा लंबा प्रोसेस होते है जाड़ सी बाता ट्यूज में किस तरह से पानी फ्लो कर रहा है साज़ी से कैसे हो रही है लेकिन स्ट्रेटीजी देखो बॉड़ी की के बॉड़ी कोशिश करती है नमक रोक के पानी को खेचे अंदर और यह जो जितना भी कछरा आ रहा है ना यह जो नाइट्रोजिनस वेस्ट आ रहा है यह कहां से आ रहा है प्लेइरिया में आ रहा है ढाता है टिशु से अब यह सिलो में क्या होती है अब हमारी बाड़ी के अंदर खास दोर पर इंटेस्टीन वाला पोर्शन है ने यह पेट करती हैं वहाँ पर उसका blood flow कर रहा होता है वो blood उस कच्रे को लेके जाता है metanephredia के पास और metanephredia वहाँ से बाहर निकाल लेती है टिशू से कच्रा आया बजाए directly आपके पास जैसे इसमें flame cell में चला गया था वैसे नहीं कच्रा जमा होता है cavity में cavity में से blood flow करता है और blood फिर जाके metanephredia के पास कच्रा लेके जाता है वहाँ से salt रोक ले जाता है पानी आगे निकाल दे जाता है तो खाली cavity खाली space आपके एनलीट्स के अंदर आपके earthworms के अंदर silo में cavity कहलाती है silo में cavity कहलाती है खाली space के अंदर कच्रा जमा होता है वहाँ से move करता है नालियों के अंदर नालियों को metanephredia कहते हैं और metanephredia फिर salts को रोक के पानी निकाल दे दे डाले वे टूरे निकल जाता है आगे चलो भई आगे आगे आप सबका पासिंदा कौकरोच कौकरोच क्या करता है भई कौकरोच जो है उसके उसका जो एक्सक्रीटरी औरगन है उसको हम कहते हैं malfeasian tubules ये भी छोटी छोटी नालियों होती है और इंशालला जब आप लोग first year के अंदर जाओगे तो वहाँ पर आपको कौकरोच की डाइसेक्शन करनी पड़ेगी डाइसेक्शन करके आपको ये malfeasian tubules निकालनी पड़ती है सम्टाइम nervous system भी निकालना पड़ता है तो वहाँ पर आप इसको बगायता देख भी सकते हैं स्वीरे देखना तो एक अलग कहानी होती है खुद अपने हाथ से जब उसके कचरा साफ करने वादी नालियों को आप लोग देखोगे और इसको डाइसेक्ट करोगे और उसको चेक करोगे और कैसी होती है तो मैं आपकी feelings पूछूँगा I guess आप लोग को बहुत अच्छा फ से पहले वाले जितनी भी और्गैनिसम्स थे चाहे प्लैनेरिया और चाहे अर्थवाम हो यह अपने पास से यूरीन प्रोड्यूश करते हैं लिक्विट फॉर्म में नाइटिजिनस बेस बना रहे थे जबकि अगर हम बात करें कौकरूच की तो कौकरूच सॉलिड फॉर्म में यूरिक एसेट के क्रिस्टल या पैलेट्स बना रहा है मेरे प्यारे बच्चों ही बताओ जब उसने यूरिक एसेट के पैलेट्स बनाए है तो अब यहां पर इस यूरिक एसेट के पैलेट्स के अंदर पानी ज्यादा होता कम होता है यूरिक एसेट के पैलेट्स में जो टुकडे हैं उनमें पाणी ज्यादा होगा या कम होगा सर उसमें पानी कम होगा बलकि ये कहलो के पानी नहोंने के बराबर होगा चुबके इसकी इसके अंदर थोड़ा साथ सीन्ग चेंज होता है अर्थ वाउं के इंदर अगर तो इसका अगर पाऊं रखो ना उपर तो कटक करके अवाज आती है को अगर आपने तो उसके ने पानी को बहार निकलने से रोखता तो यह जो कौकरुच है इसको ऐस सच पानी के लॉस का इशू नहीं होता तो यह पानी अपने अंदर स्टोर करके रखता है और कचरा जो है वो सॉलिट फॉर्म में भाहर निकालता है अब इसमें जो कचरा जमा हो रहा है वो कहां से आता है तो देखो इसके अंदर हीमो होता है हीमो लिंफ वाइट कभी अगर कॉकरुच मारा हो आपने कुछला हो अगर कॉकरुच मारना नहीं कुछला होगा तो उसमें बाइट कलर का फ्लूइड निकलता है फिर चेक करके यह होता है ना हो तो वाइट कलर को जैसे हमारा ब्लड होता है रेड कलर का कॉकरुच क पे देखा तो होगा तीवी तो देखा होगा ऑक्टूपस को अगर मारेंगे न तो ऑक्टूपस का ब्लड होता है ब्लू कलर का उसके ब्लड को कहते हैं हीमो साइनिन साइन या स्यानिन का वर्ड इस्तामाल होता है ब्लू के लिए तो हीमो लिंफ सफैद ब्लड ब्लू ब्लड हीमोसाइन और रेड बलड हमारा हीमोग्लोबिन की वजय से हीमोग्लोबिन की वैसे हमारा Channel समझे रो प्यारे बच्चों तो ब्लूब्लेड हीमी कॉंक्ति कोपॉस वाइड बलराड कॉक्रोच हीमोलिंफ red blood हमारा hemoglobin की वैसे test करवायोगा कभी किसी ने as cbc वाला तो उसमें hemoglobin का test होता है और globin आपके पास जो protein होती जो red coloration देती है red coloration देती है तो hemoglobin का test होता है body के अंदर हमारी तो cockroach का blood white होता है blood के अंदर कचरा भरता है, वो blood का blood flow करता हो जाता है malfeasant tubules के साथ, वो वहाँ से पानी को खेच लेते हैं और solid form में uric acid बाहर निकाल देते हैं, solid form में uric acid बाहर निकाल देते हैं, मेरे बच्चों clear हो गई बात, yes or no clear हो गई बात, yes or no आज की आखरी बात बस बताने लगा हूँ फिर class को wind up कर रहा हूँ vertebrates की बात कर लेते हैं, vertebrates कौन हम vertebrates हैं, sir कैसे बदा चला हम vertebrates हैं, हमारी back side पे vertebrate column चल रही है, जिस जिस organism के अंदर read की हड़ी होती है वो vertebrates कलाता है, चाहे fish चाहे frog, चाहे आपके पास चिपकली, चाहे मुर्गी, परिपरिंदे चाहे हम, तमाम organisms, bats, anything, जो के आपके पास amphibians, reptiles एव्ज और fishes spices और mammals की groups में आते हैं, सब के सब vertebrates हैं, इनके अंदर filtration होती है गुर्दों के जरी है, गुर्दे kidneys के जरी है filtration होती है प्यारे बच्चों, kidneys के जरी है filtration होती है, kidneys के जरी filtration होती है, और produce क्या होता है, liquid form में, liquid form में urea, uric acid या ammonia, तीनों चीज़े produce होती है fishes आहम तोर पर ammonia मनाती है, अच्छा uric acid आपके पास, जो है reptiles बनाते हैं, uric acid, reptiles बनाते हैं, हम लोग जो हैं, हम और birds जो हैं, वो ammonia NS3 बनाते हैं, तो तमाम organisms, kidney, गुर्दे इस्तमाल करते हुए, तीन कोई सी भी nitrogenous waste प्रोड्यूस करते हैं, और उससे फिर आपके पास जो है, वो, उसको हम फिर excrete कर देदे हैं, बॉड़ी से बहाद अच्छा, तीसरी चीज़ यह हमारे पास जितना भी कच्रा जमा होता है, वो blood में जमा होता है और blood से kidneys में जाता है आप लोगों को अगर किसी बंदे के देखा हो किसी का, अगर dialysis होती भी देखिए कभी किसी को, अपनी life में dialysis में क्या करते हैं, dialysis में kidneys काम करना छोड़ देती तो machine पर आ जाता है बंदा machine पर क्या करते हैं, कि या तो pin जो होती न, probe या तो वो लगती है blood के अंदर या वो लगती है, आपके पास या peritonial membrane जो होती है, आपके जो intestine वाला portion होता है, यहां लगती है क्यों लगती है, blood ही से कचरा बहार निकालते हैं, ammonia एक तरफ जाता है, या जो nitrogen एक तरफ और blood वापस body के अंदर से ले आता है, तो blood से extract करते हैं, blood की filtration करते हैं, और kidney का काम भी है, kidney को कहते है, filter of the body, body को filter करती है, आपकी kidney, कचरा अपने पास, blood वापस, तो blood के जरीए कचरा निकाला आता है, let me summarize it for your class को end कर देता हूँ, planaria flame cells, dilute urine, आपके पास cockroaches, metanephridia, dilute urine, आपके पास arthropods like cockroaches, malphigen tubules, uric acid के pallets, solid particle, cordates, kidneys, तीन टाइब के nitrogenous waste, urea, uric acid और ammonia, मेरे प्यारे बच्चों, आज की class को यहीं तक रखते हैं, इंशालला आप लोगों से अगले अफ़ते मुलाकात होती है, उमीद है कि आप लोगों को आज की class अच्छी लगए होगी, कुछ additional information मिली होगी, आज के लिए इतने रखते हैं, assalamualaikum, allah hafiz.